तो friends, लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हंदू मैरेज अक्ट 1955 के तहत आप के ग्राउंटस पे जो है तलाग ले सकते हैं उसमें हमने आपको बताया था कि males और females के लिए कुछ common grounds यह हैं check sudah जिनके basis पे चाहे मेल हो, चाहे वाज़ फीमेल चाहे वो husband या wife वो तलाख इन अधारों पर ले सकते हैं और हमने आपको ये भी बताया था कि इसके अलावा चार special grounds हैं जिनके अधार पर फीमेल इन no grounds के अलावा इन चार अधार special grounds के basis पर भी डैवोर्स ले सकती हैं तो इस वीडियो में हम वो special grounds डिसकस करेंगे जिनके basis पर एक वाइफ डैवोर्स फाइल कर सकती हैं तो friends मैं हूँ जोती and you are watching Legal Storehouse तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले और बैल नोटिफिकेशन को भी ओन कर ले ऐसी ऐसी useful information हम आपके लिए लेके आते रहते हैं तो nine grounds हैं जिसके basis पे सब जो हैं वो डैवोर्स ले सकते हैं जिन अधारों पे husband या wife दोनों जो हैं डैवोर्स ले सकते हैं वो हमने पिछली वीडियो में डिसकस किये थे वो हैं adultry, cruelty, desertion, leprosy, insanity, conversion, renunciation, not heard of being alive तो इसके लावा जो special 4 grounds हैं वो अभी हम डिसकस कर लेते हैं तो friends, जो special grounds हैं जिसके basis पे सिर्फ जो wives हैं वो तलाक ले सकती हैं उनमें से जो पहला अधार है पहला ground है वो है pre-act by gammy तो friends, अगर कोई husband एक से जादा शादी करता है तो आप इस अधार पे जो है divorce जो है wife ले सकती हैं अगर उनका husband जो है वो एक से जादा शादियां करता है तो इसको अधार लेके आप इस ground के basis पे तलाक की मांग कर सकती हैं इसमें क्या है कि ये act आने के पहले हिंदू religion के according कई कई जो sections है society के वहाँ पे sodomy practice की जाती थी इस act के आने के बाद अगर इस section के तहत कोई महिला तलाक लेना चाती है तो वो इसको अधार बना के भी divorce ले सकती है next है rape, sodomy, bestiality तो अगर कोई wife court में ये proof कर दे कि उसका husband guilty है rape जो की IPC के section 395 में defined है उस section के तहत guilty है rape का या फिर वो practice करता है sodomy या फिर bestiality तो इस ground पे भी आप जो है divorce ले सकते हैं और तलाक की मांग कर सकते हैं next to ground है वो है degree of order maintenance अगर किसी court में कोई degree या order wife को maintenance के लिए allowed किया हुआ है तो आपको जैसा कि आपको पता है कि महिलाए wife जो है वो हिंदू marriage act के section 18 और IPC के section 125 के तहक मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है और किसी case में अगर court ने maintenance allowed कर दी है और उस maintenance को allowed किये हुए एक साल हो चुका है और लेकिन एक साल में अगर husband maintenance शुरू नहीं करता है या फिर maintenance को बीच में ही रोक देता है तो आप इस अधार पे भी जो है इसको भी अधार ले सकती है डैवोर्स के लिए और इस ground को भी यूज कर सकती है तलाक पाने के लिए नेक्स जो ground है वो है marriage before the year of 15 years अगर किसी महीला की शादी पंदरा साल या पंदरा साल से कम की उमर में हो गई है तो वो इस ground की basis पे डैवोर्स ले सकती है डैवोर्स की मांग कर सकती है पर इसकी लिए सिर्फ एक condition है कि जो लड़की है उसकी जो age है वो 18 साल से कम की होनी चाहिए तब भी वो इस अधार पे जो है डैवोर्स फाइल कर सकती है अगर उसकी age 18 या 18 साल से ज़ादा हो गई है तो इसको as a ground लेकर वो डैवोर्स नहीं ले सकती तो फ्रेंट्स ये थे कुछ grounds जो specially महिलाओं को दिये गए हैं वाइफ को दिये गए हैं जिनके basis पे सिर्फ वाइफ जो हैं तलाग मांग की मांग कर सकती हैं तो फ्रेंट्स आई होप ये वीडियो आपको यूसफुल लगी लिए तो हमारे चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब करें ऐसे ऐसे लीगल टोपिक्स हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए स्टेट्यून टू लीगल स्टोर हाउस